भारत और नुजुलेंड के बेच वंडे स्रीज जारी है पहला मुकादा टीम इंडिया भी जीत चुकी है अब बारी है रायपुर की जहां रोहिस सर्मा एंड कंपनी दूसरा वंडे भी जीत कर स्रीज को कबजा करना चाहेंगी बिराट कोली पहले मैच में फ्लॉफ रहे हैं एसे में उनकी कोशिस रहेगी कि वे दूसरे मुकाबले में नई रणिती के साथ उद्रे और रनों की बारिस लगा दें भले हैं बिराट कोली कोश भी सोच रहे हैं लेकिन टीम इंडिया के पूरु कोश रविस सासरी के जहान मे एक अलगी गेम प्लाण चल रहा है रविस सासरी नहीं चाहते कि बिराट कोली निई जनलने के ख Tieres खेलना जाली रखे उनके भारत और आस्ट्रेलिया के वेच नौ फर्विल से चार टेस्ट मैचों का टेस्ट स्रीच खेला जाना है। भारत के लिए यह स्रीच जितना हर हाल में आहम है। जून में इंग्लाइन की धर्टी पर वोल्ट टेस्ट चेंपियंशिप का फाइनल मुकाबला खेला जाना है। कंगारु पाले ही लगबग फाइनल में अपनी जगा पंकी कर चुके हैं। लेकिन भारत के लिए आगे का सफर इतना आसान नहीं है। रोही सर्मा एंड कंपनी को साउथ अपरिका और स्रिलंका से फाइनल के दोड के लिए बड़ी टकर मिल रही है। दोस्तो रवी सास्त्री ने स्पोर्ट कीड़ा की वेबसाइट से कहा कि मैं हमेशा सा यही मानता हूँ कि आपको ज़्यादा ज़्यादा फ़र्ट क्लास क्रिकेट खेलना चाहिए। खास तोर पर इसे वक्त पर जब आपको भारत में आगे काफी टेस्ट मैच की खेलना है। मैं महसूस करता हूँ कि इंडिया के टाउप प्लेयर्स ज़्यादा फ़र्ट क्लास क्रिकेट नहीं खेलते हैं। दोस्तो रवी सास्त्री ने आगे कहा कि इस वक्त काफी क्रिकेट खेला जा रहा है। यहीं वक्त है जब आप ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। इस वक्त आपको थोड़ा स्मार्ट होने की जरूरत है। कुछ मुकाबले छोड़कर आपको बड़ी पिक्चर की तरफ ध्यान देना होगा। इस वक्त बड़ी पिक्चर आश्ट्रेलिया है।